Friends, welcome back on my YouTube channel Study Samvad. Friends, मैं हूं रवि रोनित और आज के इस वीडियो में क्लास ट्वेल्व के लिए इंग्लिश लिटरेचर से रिलेटेड Story Of English इस बुक का हम लोग स्टडी करने वाले हैं और इसके एक चैप्टर, चैप्टर नंबर सिक्स जो कि है in English as a world language, आप देख पा रहे हैं। तो हम लोग आज इस चैप्टर का स्टडी करेंगे English as a world language, यानी कि अंग्रेजी विश्व की एक भाषा के रूप में। यानी आप समझ सकते हैं कि यह चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको यह भी पता है कि लैंग्वेज भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी कि चैप्टर के साथ साथ इस लैंग्वेज का भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, बहुत ज़्यादा इसका महत्व है। तो फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए आइए चलते हैं वीडियो की ओर। और हाँ, आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिएगा, ताकि इस पूरे चैप्टर को आप अच्छी तरह से समझ पाएँ और एग्जाम में आप बेहतर कर पाएँ, क्योंकि इस चैप्टर से भी काफ़ी क्वेश्चंस आते रहे प्रीवियस एग्जामिनेशंस में। तो आइए चलते हैं बिना समय गंवाए अपने टॉपिक की ओर। तो फ्रेंड्स, ये है आपका chapter English as a world language, यानी कि अंग्रेजी विश्व की एक भाषा के रूप में। तो कहा जा रहा है कि the most widely used language in the world today is English, यानी कि पूरे दुनिया में जिस लैंग्वेज का सबसे ज़्यादा यूज होता है, जिस लैंग्वेज का सबसे ज़्यादा उपयोग होता है, वो लैंग्वेज आपका है इंग्लिश लैंग्वेज। आपको पता है, मैंने प्रीवियस चैप्टर्स में भी आपको बताया है कि इंग्लिश जो है दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी भाषा है। तो पहली सबसे बड़ी भाषा कौन है, तो आपको पता होगा, प्रीवियस वीडियोज़ में आपने सीखा होगा कि दुनिया की सबसे पहली जो सबसे बड़ी लैंग्वेज, यानी कि सबसे ज़्यादा लोगों के द्वारा जो बोली जाती है, वो है मैंडरिन चाइनीज लैंग्वेज। ठीक है, तो मैंडरिन चाइनीज लैंग्वेज दुनिया की सबसे बड़ी भाषा है और ये लैंग्वेज जो है चाइनीज लोगों के द्वारा बोली जाती है। लेकिन फिर भी इंग्लिश को इंटरनेशनल लैंग्वेज कहा जाता है। तो आखिर इसके पीछे कारण क्या है? तो आप समझ लीजिए कि चाइनीज बोलने वाले लोग, मैंडरिन चाइनीज बोलने वाले लोग केवल चाइना में हैं या फिर कुछ हद तक बहुत कम ऐसे लोग हैं जो चाइना से बाहर हैं। लेकिन इंग्लिश बोलने वाले लोग की संख्या जो है पूरे वर्ल्ड में वो दूसरे नंबर पे है। ठीक है, और इंग्लिश को इंटरनेशनल लैंग्वेज इसलिए कहा जाता है कि दुनिया के जो अधिकतम पूरे वर्ल्ड में जो मैक्सिमम जो कंट्रीज हैं, अधिक से अधिक जो देश हैं, उनके यहाँ ऐसे लोग ज़रूर हैं जो इंग्लिश बोलते हैं। और आज के दौर में तो व्यवसाय, व्यापार, इंटरनेट या कह सकते हैं कि मतलब वो साइबर, सभी की लैंग्वेज इंग्लिश लैंग्वेज बन के रह गई है। तो आज हम लोग उसी टॉपिक को थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे, देखेंगे कि English as a world language, ये अंग्रेजी विश्व की भाषा के रूप में कैसे है। तो कहा जा रहा है कि the most widely used language in the world today is English, यानी इस दुनिया में जिस लैंग्वेज का सबसे ज़्यादा आज उपयोग किया जाता है वो अंग्रेजी है।
This does not mean that it has the largest number of native speakers. ऐसा नहीं है कि अंग्रेजी जो है वो, वो कह रहा है कि this does not mean, इसका मतलब, इसका अर्थ ये नहीं होता है कि that it has the largest number of native speakers. ऐसा इसलिए नहीं कि जो ने-, नेटिव स्पीकर्स हैं, जहाँ की जो प-, मातृभाषा है अंग्रेजी, वहाँ सबसे ज़्यादा लोग हैं जो दुनिया में जो सबसे ज़्यादा अंग्रेजी बोलते हैं, इसका मतलब ये बिल्कुल ही नहीं है। Chinese enjoys this privilege, Chinese जो है यानी कि चीनी लोग जो हैं इस विशेष छूट को काफ़ी हद तक इंजॉय करते हैं। यानी कि आपको पता है कि चाइनीज लैंग्वेज जो है मैंडरिन चाइनीज, वो दुनिया की सबसे बड़ी भाषा है, यानी कि सबसे ज़्यादा लोग मैंडरिन चाइनीज बोलते हैं। तो इस मामले में चाइनीज लोग जो हैं वो अपना, अपने आप को कुछ बेहतर स्थिति में पाते हैं और अपने नेटिव लैंग्वेज के लिए मतलब कह सकते हैं कि फेमस है। नेक्स्ट है कि but English is spoken over a much larger area of the world than Chinese. लेकिन आपको पता है कि चाइनीज बोलने वाले लोगों की संख्या जितने क्षेत्रफल में है उससे कई गुना अधिक क्षेत्रफल में इंग्लिश बोलने वाले लोग हैं। मैंने पहले भी आपको क्लियर किया कि चाइनीज बोलने वाले, मैंडरिन चाइनीज बोलने वाले लोग केवल चाइना में हैं या कुछ हद तक बहुत कम ऐसे लोग हैं जो दूसरे कंट्रीज में हैं, लेकिन इंग्लिश बोलने वाले लोग दुनिया के लगभग प्रत्येक कंट्रीज में हैं, इवन चाइना में भी हैं कुछ लोग। आगे देखेंगे, नेक्स्ट कहता है कि इंडीड, सचमुच में, indeed there is hardly any country in the world which does not use English as one of the forms. यानी कि कहा जा रहा है कि दुनिया में कोई भी ऐसा कंट्री नहीं है जहां इंग्लिश लैंग्वेज का यूज, वहां इंग्लिश लैंग्वेज का उपयोग नहीं होता है। अब वो कौन-कौन से थ्री फॉर्म्स में इंग्लिश लैंग्वेजेस के, लैंग्वेज के जो यूजेज हैं वो बताए गए हैं, वो कौन-कौन से टाइप है तो देखते हैं। फर्स्ट कहता है कि मदर टंग और फर्स्ट लैंग्वेज, यानी कि एल वन से इसको डिनोट किया गया। तो दुनिया में कई ऐसे कंट्रीज हैं जहाँ पर इंग्लिश को मदर टंग के रूप में या प्राइमरी लैंग्वेज के रूप में या फर्स्ट लैंग्वेज के रूप में इंग्लिश का यूज किया गया। यानी कि वैसा देश जो इंग्लिश को अपना प्राथमिक भाषा मानता है या फिर कह सकते हैं कि मातृभाषा मानता है, तो या तो इंग्लिश मदर टंग या फर्स्ट लैंग्वेज के रूप में यानी एल वन के रूप में यूज होता है, नहीं तो फिर सेकंड है कि सेकंड लैंग्वेज यानी कि एल टू यानी कि लैंग्वेज टू। दुनिया के कुछ ऐसे भी कंट्रीज हैं जहाँ पर इंग्लिश का जो यूज है वो सेकेंडरी लैंग्वेज के रूप में होता है, सेकेंड लैंग्वेज यानी कि एल टू के रूप में यूज होता है। और थर्ड है कि फॉरेन लैंग्वेज यानी एफ एल। कुछ ऐसे भी कंट्रीज है पूरे वर्ल्ड में जहाँ पर इंग्लिश का यूज फॉरेन लैंग्वेज के रूप में होता है यानी कि एफ एल के रूप में होता है। तो English is used as a mother tongue और first language in the UK, USA, Ireland, Canada, Australia, New Zealand and South Africa. आप समझ लीजिए कि पूरे वर्ल्ड में कौन-कौन से ऐसे कंट्रीज हैं जहाँ पर इनका मदर टंग या फर्स्ट लैंग्वेज के रूप में यूज होता है। तो आप समझिए कंट्रीज है यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम, इसके बाद है यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इसके बाद आयरलैंड, कनाडा, Australia, New Zealand and South Africa. ये दुनिया के ऐसे सारे कंट्रीज हैं जिसका नाम मैंने अभी अभी बताया। यहाँ पर इंग्लिश का यूज कैसे होता है, तो मदर टंग के रूप में होता है, या फिर फर्स्ट लैंग्वेज कह सकते हैं उसके रूप में होता है, या फिर इसी को एल वन से डिनोट किया गया है, इसके रूप में इंग्लिश का यूज वहाँ पर होता है। इंग्लिश इज आल्सो, नेक्स्ट देखेंगे, these countries are generally called the mother tongue countries, और इन्हीं कंट्रीज को ना मदर टंग कंट्री कहा गया है। English is also used as an L one by the Anglo Indian community of India, और एल वन के रूप में यानी कि मदर टंग के रूप में या फर्स्ट लैंग्वेज के रूप में इंग्लिश का उपयोग जो है, यूज जो है इंडिया में भी होता है, लेकिन किन के द्वारा, तो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के द्वारा, यानी कि वैसे लोग जो मतलब इंग्लैंड से संबंध रखते हैं और इंडिया के कम, उनकी कम्युनिटी है, मूल निवासी हैं, इंडियन समुदाय में इंडिया में आकर रह गए हैं, तो वे भी इंग्लिश का यूज अपने एल वन के रूप में ही करते हैं, फर्स्ट लैंग्वेज यानी मदर टंग के रूप में ही करते हैं। नेक्स्ट है कि English is used as second language is many Asian and African countries such as. अब देखिए, अब सेकेंडरी लैंग्वेज के रूप में यानी सेकेंड लैंग्वेज यानी एल टू के रूप में इंग्लिश का यूज कहाँ कहाँ होता है ये भी आप समझिए। तो इनका यूज सेकेंडरी लैंग्वेज के रूप में कहाँ कहाँ होता है, तो जैसे इंडिया में, इसके बाद Singapore, Malaysia, Nigeria, Namibia, Botswana etcetera, यानी इन सारे कंट्रीज में ना इंग्लिश का यूज सेकेंडरी लैंग्वेज यानी सेकेंड लैंग्वेज यानी एल टू के रूप में होता है। In these countries English is recognise as the second official language, और इन देशों में इंग्लिश को द्वितीय भाषा माना गया है, द्वितीय कार्यालयिक भाषा माना गया है, सेकंड ऑफिशियल लैंग्वेज माना गया है। इवन अपने कंट्री इंडिया में भी इंग्लिश आपका जो है वो सेकेंडरी लैंग्वेज के रूप में भी है, बात को समझिएगा ध्यान से, यानी कि एल टू के रूप में सेकंड लैंग्वेज है, लेकिन कुछ ऐसे एंग्लो इंडियन कम्युनिटीज हैं इंडिया में जो अभी भी इंग्लिश का यूज एल वन के रूप में यानी कि मदर टंग या फर्स्ट लैंग्वेज के रूप में करते हैं। अगेन पुनः English is widely used and studied as foreign language in many non English countries such as China, Japan, United UAE, Saudi Arabia, Egypt, Iraq, Eritrea, France, Germany, Switzerland, Mexico, Brazil etcetera. इन सारे देशों में आप ध्यान दीजिएगा कि इंग्लिश का यूज एफएल के रूप में होता है, यानी कि फॉरेन लैंग्वेज के रूप में होता है, विदेशी भाषा के रूप में इन देशों में इंग्लिश का यूज होता है। वो कौन कौन से कंट्रीज हैं, तो मैं एक बार आपको फिर से बता दूं कि चाइना चीन है, जापान, यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात, Saudi Arabia, Egypt, Iraq, Eritrea, France, Germany, Switzerland, Mexico, Brazil इत्यादि देशों में इंग्लिश का यूज एफएल के रूप में होता है, यानी कि फॉरेन लैंग्वेज के रूप में, विदेशी भाषा के रूप में होता है। The extent of the geographical spread of English is shown in the map. आप एक मैप देखेंगे जिसमें इंग्लिश का जो है किस तरह से इसका स्प्रेडिंग हुआ, किस तरह से विस्तार हुआ, इसको दर्शाया गया है। I hope लेकिन मैप काफ़ी धुंधला है, आप अपने टेक्स्ट बुक में देख करके अच्छी तरह से समझ सकते हैं। मैप एक्चुअली काफ़ी धुंधला है, लेकिन आपके पास जो बुक है ना उसमें आप देख करके इस चीज़ को समझ सकते हैं इस मैप के माध्यम से। तो हम लोग आगे बढ़ेंगे, इसमें देखते हैं आगे क्या है। तो English is a language that belongs to the whole world. English ही एक ऐसी भाषा है, अंग्रेजी एक ऐसी भाषा है जिसका संबंध पूरे दुनिया से है, पूरे संसार से है। It is a great literature. अंग्रेजी की एक बहुत ही बेहतरीन साहित्य भी है। It is the language of science and technology. ये भाषा जो है विज्ञान की भाषा है और तकनीक की भी भाषा है, यानी साइंस और टेक्नोलॉजी की भाषा है। And it is used all over the world as language of learning and communication. और इसका उपयोग पूरे दुनिया भर में होता है, वर्ल्ड ओवर पूरे दुनिया भर में होता है as a language of learning and communication. सीखने और संचार की भाषा में अंग्रेजी का उपयोग पूरे दुनिया भर में किया जाता है। Many other languages are as effective as English in one or more of these fields. और कई दूसरी भाषाएं भी जो है, मैनी अदर लैंग्वेजेज, कई दूसरी भाषाएं भी हैं, आर एज इफेक्टिव, जो प्रभावित तो करती हैं, इफेक्टिव हैं, प्रभावशाली हैं, एज इंग्लिश, अंग्रेजी की जितना, in one or more of these fields, इन क्षेत्रों में। यह कहा जा सकता है कि कहीं भी आप देखें तो इंग्लिश वहाँ मतलब मिलेगा ही मिलेगा, ये लैंग्वेज आपको मिलेगा, और साथ ही साथ इसका एडिशनल लैंग्वेज भी अलग अलग लैंग्वेजेज हो सकते हैं जो उतने प्रभावशाली हों। जैसे अपने इंडिया में लेते हैं तो हमारी हिंदी जो है तो इंग्लिश के जितना प्रभावशाली ज़रूर है, हिंदी बोलने वाले लोग भी लगभग पूरे भारत में मिल ही जाते हैं। तो ठीक यही ये बात बताया गया इसमें। हाउएवर, तो भी फिर भी, as a means of expression and communication English is used in many more fields than most other ancient and modern languages. लेकिन तो भी बात यह है क्या कि as a means of expression and communication, यानी एक्सप्रेशन किसी चीज़ को व्यक्त करने के लिए या फिर कम्युनिकेशन संचार के लिए बात जब आती है तो English is used in many more fields, तो अंग्रेजी का प्रयोग बहुत अधिक क्षेत्रों में किया जाता है, than most other ancient and modern languages, कई सारे प्राचीन या आधुनिक भाषाओं की अपेक्षा, यानी कि कई ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर इंग्लिश का यूज दूसरे भाषाओं से अधिक किया जाता है, दूसरे लैंग्वेजेस से अधिक किया जाता है। इंग्लिश is, यह हो गया। Today English is recognise the world over as the language of, अब आज के दौर में अंग्रेजी को पूरे दुनिया भर में रिकॉग्नाइज किया गया है, इसको पहचान दिया गया है, क्या किस रूप में सम्मान दिया गया है इंग्लिश को, तो देखेंगे तो फर्स्ट पॉइंट कहता है कि international trade and commerce, international trade and commerce के रूप में, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय और वाणिज्य के रूप में भी अंग्रेजी को पहचान मिला है, रिकॉग्निशन मिला है। एकेडमिक एंड साइंटिफिक राइटिंग्स के लिए, अकादमिक और वैज्ञानिक लेखन के लिए भी, एयरपोर्ट्स एंड ट्रैफिक कंट्रोल के लिए, यानी कि हवाई अड्डों पर या फिर ट्रैफिक कंट्रोल यानी कि यातायात नियंत्रण के लिए भी अंग्रेजी का प्रयोग किया जा रहा है। या फिर डिप्लोमेसी के लिए या फिर इंटरनेशनल स्पोर्ट्स मीट के लिए, मीट्स के लिए। इंडीड सचमुच में as has often been suggested English is a window to the world. कई बार ऐसा सजेस्ट किया गया है, कई बार ऐसा सलाह दिया गया, सुझाव दिया गया है कि जो इंग्लिश है वो क्या है भाई, तो विंडो टू द वर्ल्ड, एक खिड़की है जिससे आप दुनिया को देख सकते हैं। यानी कि अंग्रेजी ही वह खिड़की है जिससे आप पूरे दुनिया को देख सकते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि अगर इंग्लिश लैंग्वेज आपके पास हो, इसकी जानकारी हो, आप सीख चुके हैं, तो आप इस वन एंड ओनली लैंग्वेज के द्वारा आप पूरे दुनिया में कहीं भी कम्युनिकेशन एस्टाब्लिश कर सकते हैं, कहीं भी आप संचार स्थापित कर सकते हैं, बातचीत किसी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो, आपको कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।
Thanks to watch my video. Please like, share and subscribe my channel.